कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। जय हिंद दोस्तों, क्रिप्टो मार्केट के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के यही सवाल होते हैं कि हमें इन्वेस्टमेंट कौन से Cryptocurrency के अंदर करना चाहिए ताकि फ्यूचर के अंदर एक अच्छा खासा हम रिटर्न्स कमा सके। हम भी लखपति बनना चाहते हैं, हम भी करोड़पति बनना चाहते हैं। और साथ ही साथ ये भी बताते हैं कि कॉइन तो हमें लेना है, प्रॉफिट भी कमाना है और 2025, 26, 27 और 30 के अंदर भी वो Cryptocurrency मार्केट के अंदर होना चाहिए। ऐसा ना हो कि लूना जैसा हो जाए, कोलैप्स हो जाए, हमारे साथ लॉस हो जाए, ऐसा नहीं चलेगा। तो कौन सा ऐसा कॉइन है कि रिटर्न्स भी देगा, बचेगा भी और साथ ही साथ हम सेफ भी रहेंगे। तो उसका रिप्लाई हम देते हैं कि भाई तो आप बिटकॉइन खरीद लो, क्योंकि बिटकॉइन ही मेन Cryptocurrency है, आपको रिटर्न भी देगा, बचेगा भी, 2030 के अंदर भी होगा, 2008 के अंदर भी था। तो लोग वहाँ पे क्या कहेंगे कि बिटकॉइन तो महंगा हो गया है, उतना ज़्यादा पैसा नहीं है। बड़े-बड़े लोगों के पास पैसा बड़ा होता है और बिटकॉइन उतना ज़्यादा चलता नहीं है, टू एक्स थ्री एक्स होता है, उतने में क्या, हमें तो 800 900 या तो हज़ार परसेंट कमाना है। तो यहाँ पर ऑप्शन आ जाते हैं काफ़ी सारे कि भाई यहाँ पे तो हम इथेरियम भी ले सकते हैं या तो कोई और Cryptocurrency ले सकते हैं जो कि सेफ हो। अब उसमें से मैंने एक कॉइन निकाला है आप लोगों के लिए, उसका नेम है LTC, Litecoin. अब Litecoin को बिटकॉइन के लिए ही बनाया गया था। बिटकॉइन के अंदर जो कुछ प्रॉब्लम दिख रहे थे 2009-10 के अंदर, तो उसके लिए Litecoin बनाया गया। अब Litecoin क्यों बनाया, पहले तो मैं बता देता हूँ। Litecoin इसलिए बनाया गया है कि बिटकॉइन के अंदर जो ट्रांजैक्शन स्पीड है, अगर आप बिटकॉइन कभी ट्रांसफ़र किए हो तो आपको पता होना चाहिए कि ट्रांजैक्शन स्पीड है काफ़ी स्लो है, काफ़ी टाइमिंग लगता है ब्लॉकचेन के अंदर ब्लॉक कंप्लीट होने के लिए, काफ़ी स्लो है। उसका सोल्यूशन करने के लिए Litecoin को बनाया, ट्रांजैक्शन स्पीड को बढ़ा दिया। अब दूसरा प्रॉब्लम बिटकॉइन के अंदर ये था कि गैस फीस काफ़ी ज़्यादा लग रहा है। गैस फीस अभी आप बिटकॉइन ट्रांसफ़र करते हैं एक्सचेंजों के अंदर से तो 8-10 डॉलर तो नॉर्मली गैस फीस कट जाता है। कुछ एक्सचेंज होंगे उसमें 4-5 डॉलर में काम बन जाता है। तो गैस फीस भी रिड्यूस करने के लिए उसका सोल्यूशन भी Litecoin को बना के किया गया है। अब Litecoin ही क्यों, आप कहेंगे और भी काफ़ी सारी Cryptocurrency है। अब Litecoin इसलिए क्योंकि Litecoin को बनाया गया है 2011 के अंदर। 2011 के अंदर इथेरियम नहीं था, इथेरियम आया 2016 के अंदर। तो काफ़ी लंबे टाइम फ्रेम से कौन है मार्केट के अंदर, Litecoin 2011 से है। अब 2011 के अंदर आप नज़र मारेंगे हिस्ट्री के अंदर तो वहाँ पर जो नेम आज तक बचे हुए हैं उसमें एक तो बिटकॉइन है, दूसरी बात करेंगे तो Litecoin है और उसके बाद रिपल। दो तीन ऐसे Cryptocurrency है कि जो अभी तक बचे हुए हैं। अब रिपल की सप्लाई ज़्यादा है और उसका मैकेनिज्म भी अलग है। अब सेम बिटकॉइन जैसा किसी का मैकेनिज्म हो तो वो है Litecoin. तो यहाँ पे इसलिए हम थोड़ा सा Litecoin को चूज करते हैं। अब कोई भी Cryptocurrency लेने से पहले उसका यूज केस जानना बेहद ज़रूरी है। तो आप सोचिएगा कि बीटीसी का यूज केस क्या है। तो बीटीसी आप कहेंगे कि सागर भाई क्रॉस बॉर्डर के ऊपर पेमेंट करने के लिए भी हो रहा है, कहीं स्टोर के अंदर, मर्चेंट के अंदर भी पेमेंट के लिए यूज़ हो रहा है, और डिजिटल गोल्ड मतलब लोग एक एसेट की तरह रखते हैं और ज़्यादा कुछ नहीं कि ये सेफ है, ज़्यादा डिसेंट्रलाइज है, इसकी सप्लाई भी लिमिटेड है, तो इसकी डिमांड बढ़ती जाएगी आगे आगे जैसे जैसे यूज़ केसेस बढ़ते जाएंगे। तो उतना ही यूज़ केस Litecoin का है। Litecoin की बात करेंगे तो Litecoin भी पेमेंट के लिए यूज़ होता है, बट बिटकॉइन से ज़्यादा इसलिए इसका यूज़ होता है कि इसका स्पीड ज़्यादा है और gas fees compare to BTC इसका काफ़ी हद तक कम है। उसी के बाद काफ़ी जो मर्चेंट है उसके अंदर Litecoin payment के लिए एक्सेप्ट करते हैं। जैसे बिटकॉइन के एटीएम होते हैं उसी तरीके से Litecoin भी काफ़ी जगह पे एटीएम्स आपको देखने को मिलेंगे, जहां पे आप Litecoin को विड्रॉ अपने फिएट करेंसी के अंदर कर सकते हैं डायरेक्टली एटीएम के थ्रू। अब नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे तो सेम जो बात है बिटकॉइन जैसी सेम बात है जो है हॉल्विंग, मतलब कि बिटकॉइन कैसे मार्केट के अंदर आता है। बिटकॉइन मार्केट के अंदर आता है माइन होते होते, माइन होते होते आता है। तो Litecoin भी कैसे मार्केट के अंदर आता है, माइन होते होते, सेम बात है। बिटकॉइन के अंदर हर चार साल के अंदर हॉल्विंग होता है, तो Litecoin के अंदर भी हर चार साल के अंदर हॉल्विंग होता है। अब यहाँ पर टाइमिंग चार साल नहीं है, यहाँ पे बीटीसी हो या Litecoin हो, ये ब्लॉक हेड के ऊपर इसका हॉल्विंग होता है। हर एक Litecoin की बात करूंगा तो हर एक आठ लाख चालीस हज़ार ब्लॉक जैसे कंप्लीट होते हैं, ऑटोमेटिकली इसका जो ब्लॉक रिवार्ड है वो आधा हो जाता है। ब्लॉक रिवार्ड मतलब कि जो लोग माइनिंग कर रहे हैं, जैसे हॉल्विंग होगा तो पहले जो उसको माइनिंग रिवार्ड मिलता था उससे आधा मिलेगा। अगेन जैसे हॉल्विंग होगा तो जो मिल रहा है उसका आधा होगा, अगेन जैसे उसको जो मिल रहा है उसका आधा होगा। इसे करते करते Litecoin का मैक्सिमम जो सप्लाई आना है आठ करोड़ चालीस लाख क्वांटिटी, उससे ज़्यादा Litecoin बनना नहीं है। तो सेम यहाँ पर देखेंगे कि इसमें सप्लाई का कोई प्रॉब्लम नहीं है, माइनिंग के अलावा सप्लाई इसमें नहीं आएगा और आठ करोड़ चालीस लाख से ज़्यादा सप्लाई नहीं आएगा। अब हम बात करें, सात अक्टूबर 2011 से शुरू हुआ है, 50 एलटीसी ब्लॉक रिवार्ड उन टाइम के अंदर मिलता था माइनर को। मतलब कि फॉर एग्जांपल कि कोई ए नाम का बंदा है, पूरे दिन माइनिंग करता है और पूरे दिन में उसे 50 एलटीसी मिलता है। एग्जाम्पल है, सेम बिजली का यूज़ करना है, सेम पावर का यूज़ करना है और 50 एलटीसी वो रिवार्ड के रूप में अर्न करता है। जैसे 25 अगस्त 2015 के दिन आठ लाख चालीस हज़ार ब्लॉक है वो कंप्लीट होता है, तो ऑटोमेटिकली होल्विंग हो जाता है। ये नाम का बंदा जैसे 50 एलटीसी कमाता था, वहाँ पे वो 25 कमाएगा। उतना ही मेहनत, सभी चीज़ उतना ही, बट एलटीसी कम मिलेंगे, आधा मिलेगा। अब आधा हो गया तो क्या होगा, उसको खर्चा वगैरह निकालने के लिए, प्रॉफिट कमाने के लिए Litecoin का प्राइस भी तो बढ़ना चाहिए, वरना वो क्यों करेगा ये सभी चीज़ें, क्यों वो माइनिंग वगैरह करेगा। इसलिए थोड़ा डिमांड बढ़ता है, एलटीसी का डिमांड बढ़ेगा तभी ये बंदा है वो माइन करेगा। उसके बाद 5 अगस्त 2019 को एलटीसी का हॉल्विंग होता है, वहाँ पे ब्लॉक रिवार्ड अगेन आधा हो जाता है 12.5, आगे का जो है उसका आधा 12.5। ये बंदा उतने ही पावर के साथ काम कर रहा है, पहले 50 मिलता था, फिर 25 और अब फिर 12.5, और अभी अगेन Litecoin का हॉल्विंग होता है 2 अगस्त 2023 को, पच्चीस लाख बीस हज़ार ब्लॉक हाइट है वो कंप्लीट होता है। तो अब इसको रिवार्ड मिलेगा 6.25 एलटीसी। अब पहले 50, फिर 25, फिर 12.5 और फिर 6.25। डेट देख लेना, 4-4 साल का गैप है। और ब्लॉक हेड देख लेना, हर एक 8,40,000 नए ब्लॉक बन जाते हैं, तो इसका हॉल्विंग हो जाता है।
तो अब
यहाँ पे आपको एक बात वो भी आ रही होंगी कि अब तो काफ़ी कम रिवार्ड मिल रहा है, अब माइनर को बिजली का खर्चा निकालना पड़ेगा, उसका प्रॉफिट देखना पड़ेगा, और इधर रिवार्ड तो कम मिल रहा है, तो ऑटोमेटिकली क्या होगा कि वो एलटीसी ऐसे नहीं बेचेगा, जब उसको प्रॉफिट होगा तब बेचेगा। 12.5 जो था तब वो बेचता था, वो प्राइस के ऊपर भी नहीं बेच पाएगा, क्योंकि अब तो उसको उससे भी आधा मिल रहा है, तो प्राइस उसको डबल मिलना चाहिए, तब जाके वो प्रॉफिट में आ सकता है। तो सिंपल बात है कि ये रिवार्ड आधा आधा होता जाएगा तो ऑटोमेटिकली डिमांड Litecoin के अंदर एक बात और भी है जो कि एक पॉजिटिव है।
बढ़ेगी।
एसईसी के चेयरमैन गैरी जी अमेरिका की तरफ से आपको पता होगा कि काफ़ी सारे Cryptocurrency को उसने सिक्योरिटीज डिक्लेयर कर दिया है। सिक्योरिटीज मतलब सिंपल है कि ये एक क्रिप्टो टोकन है, इसका सप्लाई क्या है, गलत तरीके से इसका आईसीओ वगैरह किया गया है, सप्लाई ज़्यादा आ सकता है और उतना डिसेंट्रलाइज नहीं है। सिंपल इतना हमें समझना है, और भी काफ़ी उसके अंदर बातें हो सकती है। अब सभी को उसने सिक्योरिटी डिक्लेयर नहीं किया था, उसमें से कुछ कोइन के नेम वो बोले थे कि ये है वो सिक्योरिटीज नहीं है, मतलब कि हम समझ सकते हैं कि कोमोडिटी के अंदर आ रहा है, एक एसेट के अंदर आ रहा है, उससे प्रॉब्लम नहीं हो सकता है। पॉजिटिव बात है। देखते हैं यहाँ पर इसका एक वीडियो क्लिप सुनते हैं, उसके अंदर Litecoin का नेम लिया गया है।
70% of the crypto market is Bitcoin, Ether, Litecoin, Bitcoin Cash. Why did I name those four? They're not securities.
इतना यहाँ पे हम समझ गए, इसलिए Litecoin थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम बात करते हैं Litecoin के चार्ट के अंदर कि हम बुल मार्केट के अंदर क्या देख सकते हैं, कितना प्रॉफिट देख सकते हैं, लॉन्ग टर्म में कैसा है ये प्रोजेक्ट। करंट प्राइस के ऊपर Litecoin का प्राइस चल रहा है sixty eight point sixty three dollar. इसका ऑलरेडी होल्डिंग हो चुका है अगस्त महीने के अंदर। जो आपको बीच में लाइन दिख रहा है, इससे पहले यहाँ पे होल्डिंग हुआ है, यहाँ पे होल्डिंग हुआ है, ये लाइन दिख रहा है तब भी, भी होल्डिंग हुआ है 2019 के अंदर, और ये हुआ है 2023 के अंदर। अब एलटीसी का चार्ट क्या दिखा रहा है, हर बार नया टॉप है, यहाँ पर कंप्लीटली चार्ट नहीं है, हर बार नया टॉप मार रहा है, पहले से सस्टेन कर रहा है। वो भी देखना इंपॉर्टेंट है कि 2011 से टिका तो है, और ये भी देखा तो मार्केट के भी टिका है। और देखेंगे कि हर एक बुल मार्केट के अंदर एक नया हाई इसका होता है, तो क्यों ना हम इसमें डीसीए करें, एक अच्छे अपॉर्चुनिटी के साथ हम बाइंग करें। तो एलटीसी की हम बात करेंगे तो एलटीसी 2018 के अंदर एक रैली जो मारा था बुल मार्केट के अंदर, हम रैली की बात करेंगे तो एलटीसी का जो हाई था 18 की रैली के अंदर 358 डॉलर। फिर जब बेयर मार्केट आया तब एलटीसी 22 डॉलर के ऊपर आ गया था। वहाँ पर भी काफ़ी अभी जो चल रहा है इसे ठंडा रहा। फिर जब होल्विंग हुआ तो 22 से चल के 150 के आसपास चला गया। होल्विंग हुआ उन टाइम के अंदर और बेयर मार्केट चल रहा था, तो जैसे होल्विंग चला गया तो अगेन डाउन आ गया। अगेन डाउन मतलब वापस तेईस डॉलर आ गया। अब जिसने तेईस डॉलर के ऊपर खरीदा एलटीसी को, बीटीसी का होल्विंग हुआ, आगे बीटीसी का होता है, जैसे पहले Litecoin का होता है फिर बीटीसी का होता है, ऐसे चलता आ रहा है, टाइमिंग के साथ चलता है। अभी Litecoin का चला गया, अब आगे बीटीसी का अपकमिंग है। तो जैसे बीटीसी का हॉल्विंग हुआ, ओल्ड सीजन आया, रैली आया, तो उसके अंदर Litecoin ये बाईस बीस बाईस डॉलर से चलते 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 नया हाई मार दिया 450 डॉलर तक काफ़ी एक्सचेंजों के अंदर देखने को मिला है। तो यहाँ पर ये सीखने को मिल रहा है कि 18 के अंदर जो टॉप मारा था उससे ये टॉप बड़ा है। फिर हमने बेयर मार्केट देखा, एफ टी एक्स चला गया, वो चला गया, काफ़ी डाउन डाउन डाउन, चालीस डॉलर आ गया। आगे होल्विंग हुआ अगस्त के अंदर 120 डॉलर के आसपास चला गया। जैसे यहाँ पर भी एक रैली आया था होल्विंग के टाइम पे, ऐसे यहाँ पर भी एक रैली आया। हर एक होल्विंग से पहले एक रैली आ जाता है, छोटा रैली मतलब थ्री एक्स के आसपास की रैली, वो काफ़ी बड़ी होती है। फिर होल्विंग के बाद डाउनफॉल, सीधी बात सिंपल है, डाउनफॉल आया, इधर भी ये डाउनफॉल चल रहा है। तो अब यहाँ पे डीसीए का टाइमिंग था, अब यहाँ पर भी क्या है, अब समझदार है, ऑटोमेटिकली सीख रहे, समझ रहे, तो डीसीए का टाइमिंग है कि 68 पे भी बाइंग बनता है। फिर हमारा एक ग्रीन लाइन है, जैसे ग्रीन लाइन की ओर आता है तो ज़्यादा बाइंग है, जो कि 45 46 डॉलर के आसपास। और जैसे प्रीवियस ये वीक मारे थे ऐसे नीचे, ऐसे कोई वीक मार देता है और 30 33 या तो 35 में मिल जाता है तो बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है। 30 33 35 में बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है, कुछ क्वांटिटी तो वो प्राइस के ऊपर होना चाहिए। पॉसिबिलिटी कम लगती है अभी, बट अगर गया तो हमारे लिए काम आएगा। पहले भी ऐसे वीक मार चुका है, चार्ट अपने ट्रेंड के हिसाब से चलता है, अभी हिरा फिरा के घुमा के इसके ऊपर आने की पॉसिबिलिटी है 45 से 50 डॉलर, तो उसके ऊपर लेना है। फिर मार्केट में कोई भी न्यूज़ हो और आगे का जो रैली है आसानी से 500 डॉलर तक आप देख सकते हैं, 500 डॉलर, क्योंकि ये भी अपने चार्ट के हिसाब से चलती है, मतलब कि ट्रेंड के हिसाब से चलती है। साढ़े तीन सौ के आसपास है, साढ़े चार सौ के आसपास, अब इधर साढ़े पाँच सौ के आसपास की पॉसिबिलिटी है। अब आप पचास डॉलर तक एवरेज करेंगे, अभी 68 चल रहा है, मान लीजिए कि आपने सत्तर डॉलर के ऊपर भी इसके अंदर एवरेज किया तो हम प्रॉफिट्स कितना देखेंगे। यहाँ से मान लीजिए कि आपने खरीद लिया, काफ़ी एवरेज कर लिया, ऊपर नीचे करके सब एवरेज किया, तो भी आप प्रॉफिट जो कमाएँगे तकरीबन साढ़े सात सौ से आठ सौ परसेंट तक प्रॉफिट की पॉसिबिलिटी है नेक्स्ट बुल मार्केट के अंदर, जो कि चौबीस एंड पच्चीस के अंदर एक्सपेक्ट किया जा रहा है। तो ये एक कंफर्म प्रॉफिट है, सात सौ आठ सौ परसेंट मतलब आठ गुना फंड बनना काफ़ी बड़ी बात है, क्योंकि compare to other project Litecoin safe क्यों है? अब आप समझ गए होंगे कि एक तो पुराना है, होल्डिंग है, सप्लाई का प्रॉब्लम नहीं है, इतने यूज़ केसेस है, पहले से चलता आ रहा है, ब्लॉकचेन है, सब चीज़ें हैं और इसके भी एटीएम्स वगैरह हैं। तो ये एक प्रोजेक्ट है, आप इसे देख सकते हैं और मैं भी कुछ क्वांटिटी अपने पोर्टफोलियो के अंदर रख सकते हैं, बट इसको थोड़ा लॉन्ग टर्म देखना पड़ेगा। लॉन्ग टर्म मतलब कि ज़्यादा दिन तो यहाँ पर भी अब नहीं टिकेगा, जैसे बिटकॉइन का हॉल्विंग कंप्लीट वगैरह हो जाएगा तो फिर इसमें चलना स्टार्ट हो जाएगा। और लॉन्ग टर्म वाले टारगेट देखना 400 डॉलर के बाद। बाकी कुछ और लगा हमें तो हम बता देंगे आपको, क्योंकि Litecoin के बारे में हम एक आध महीने में पंद्रह दिन में अपडेट करते ही करते हैं, क्योंकि इसको हम टॉप लिस्ट के अंदर रखते हैं, जैसे B T C, Ether and L T C. Ether से भी ज़्यादा मैं एल टी सी में देखता रहता हूँ, वो आपकी पसंद की बात है। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, ऐसे ही कंटेंट हम बनाते रहते हैं। और शॉर्ट टर्म की बात कर दूँ तो शॉर्ट टर्म में एल टी सी पचास से सौ डॉलर के बीच में ट्रेड कर सकता है। बाकी रैली पकड़ेगा, थोड़ा इसमें इंतज़ार करना है। अभी यहाँ पे डीसीए का टाइमिंग है, 68 से शुरू हो जाना है, 65, 60, 55, 50 और नीचे जाए तो और अच्छा है, ये बात है।